नमस्कार दोस्तों, आज के ये प्लान आपके लिए बनाया गया है 30 बाई 45 फीट के प्लाट के ऊपर। पूरा प्लान वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग है। अगर आपका प्लाट 30 बाई 45 का है और आपका उत्तरमुखी घर है तो आप इस प्लान के अकॉर्डिंग इससे छोटे या बड़े प्लाट पर भी अपना घर आसानी से प्लान कर सकते हैं। पूरे प्लान में आपको घर का पूरा वास्तुशास्त्र अच्छे से समझाया जाएगा। अगर आप वास्तु के अकॉर्डिंग बने हुए घर में रह रहे हैं तो हेल्थ और वेल्थ संबंधी प्रॉब्लम आपके लाइफ में ना आएगी, क्योंकि जो वास्तु के अकॉर्डिंग घर होते हैं उनके अंदर जो पॉजिटिव एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा होती है और नेगेटिव एनर्जी नहीं होती है। तो अगर आपकी पॉजिटिव एनर्जी घर के अंदर होगी तो आपकी लाइफ के अंदर पॉजिटिव जो सब कुछ होगा वो पॉजिटिव ही होगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, इस प्लाट की जो चौड़ाई है वो आगे से तीस फीट है, सेम चौड़ाई पीछे से तीस फीट है। लंबाई की हम बात करते हैं तो 45 यानी कि 45 फीट लंबाई है और इधर से भी सेम 45 फीट लंबाई है। तो आपका प्लाट हुआ है तीस बाई पैंतालीस का। दिशाओं की बात करते हैं तो फ्रंट यानी कि इसका आगे का पूरा ओपन है, उत्तर दिशा है, उत्तर दिशा में रोड जा रही है। और मोस्टली जो प्ला-, प्लाट होते हैं सबके रिक्वायरमेंट आते हैं, कमेंट आते हैं कि सर ऐसे प्लान बताइए जिसके अंदर तीनों तरफ से पड़ोसी के मकान हो, क्योंकि ज़्यादातर लोगों के जो मकान होते हैं, जो प्लाट होते हैं वो बीच के ही होते हैं, कॉर्नर के प्लाट बहुत कम लोगों के होते हैं। तो अगर हम आपको बीच के प्लॉट का प्लान बताएंगे तो आप कॉर्नर के प्लॉट का भी आराम से नक्शा बना सकते हैं। सबसे पहले देखिए ये प्लाट है ना, इसके इस साइड में पड़ोसी का मकान है पश्चिम दिशा में वेस्ट में, इस साइड में पड़ोसी का मकान है दक्षिण दिशा में साउथ में, ओके, और इस साइड में पूर्व दिशा में ईस्ट में भी पड़ोसी का मकान है। तो अब यानी कि तीनों तरफ इसके पड़ोसी के मकान है, तो आप घर कैसे बनाएंगे, आपका सिर्फ आगे का फ्रंट ओपन है। तो देखिए तीस फीट की चौड़ाई है, आगे से रोड जा रही है, नॉर्थ यानी उत्तरमुखी घर है। तो सबसे पहले तो देखिए वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग घर के अंदर एंटर होने के लिए यहाँ पर लोहे का गेट लगाया जाएगा। लोहे के गेट से आप जैसे ही घर के अंदर एंटर होते हैं तो देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक और इतनी ये लंबाई चौड़ाई में आपको पार्किंग एरिया दिया गया है। यानी यहाँ पर आप अपनी फोर व्हीलर, टू व्हीलर कोई भी आपके पास वाहन है आराम से यहाँ पर आप खड़ा कर सकते हैं, उसको आपका ये पार्किंग एरिया हो जाएगा। अगर आप पार्किंग एरिया घर में नहीं रखना चाहते, आपके एक्स्ट्रा जगह है या आप वाहन नहीं रखते, तो आप इस जगह का यूज साइड की दोनों साइड को आपको एज ए गार्डन यानी कि बगीचे के रूप में यूज कर सकते हैं। बट आपको ये आगे का जो फ्रंट रहेगा इसका, इसको ओपन रखना है, जिससे आपके घर में काफ़ी अच्छी रोशनी आए और थोड़ा स्पेस घर के अंदर रहे। अब देखिए आगे की तरफ उत्तर दिशा है, जैसा कि ये आपका ईशान कॉर्नर है, ये जितना ओपन रहेगा उतनी आपके धन संबंधी प्रॉब्लम्स लाइफ में नहीं आएगी, आपको पैसों से रिलेटेड कोई भी समस्याएं, स्वास्थ्य से रिलेटेड समस्याएं नहीं होगी। तो देखिए पहले तो क्या होगा, यहाँ से आप जा रहे हैं ना, तो इस साइड में ढाई फीट का ओपन स्पेस दिया गया है, पूरा आगे की तरफ ढाई फीट का ओपन स्पेस है ये।
ढाई फीट का ओपन स्पेस इसलिए है कि आपका क्या होगा, आपका फ्रंट उत्तर जितना ओपन रहता है उतने आपकी लाइफ में प्रोग्रेस होती है। यहाँ से देखिए पीछे जाने के लिए यहाँ तक ढाई से तीन फीट का ओपन स्पेस दिया गया है, ताकि तीनों तरफ देखिए आपके पड़ोसियों के मकान है तो खिड़की दरवाजे सब कुछ खोलने के लिए हमने ओपन स्पेस रखा है। ठीक है, अब देखिए ये जो आपका नैऋत्य कोण होगा ये पूरा हमने ब्लॉक रखा है ताकि आपके वास्तु पर कोई भी गलत असर ना पड़े। पूरा अगर वास्तु के अकॉर्डिंग हो तो ये ओपन स्पेस सिर्फ यहाँ तक दिया गया है ताकि आपके जो कॉर्नर में जो आपका जो भी आपका बन रहा है कॉर्नर में उसकी खिड़की दरवाजे आराम से इसमें खुल जाए और उसका भी वेंटिलेशन हो जाए। पूरे प्लान को दोस्तों बहुत मेहनत करके और अच्छे से आपके यूज़फुल होने के लिए बनाया जाता है, तो प्लान को आप ध्यान से देखिए। सबसे पहले देखिए पार्किंग हो गई। पार्किंग के बाद में एक यहाँ पर गेस्ट रूम दिया गया है। गेस्ट रूम के अंदर आपको ऑप्शनल तीन चीज़ें दी गई हैं। सबसे पहले देखिए एक दरवाज़ा यहाँ पर दिया गया है और एक दरवाज़ा आपके बरामदे में खुलेगा। ये जो आप स्पेस देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक, ये आपका बरामदा है जो पार्किंग से तीन सीढ़ियाँ चढ़कर आपका ये बरामदा होता है। बरामदा दोस्तों घर के बाहर बैठने के लिए एक जगह होती है जो ऊपर से कवर होती है, उसके ऊपर छत होती है, नीचे आराम से सोफे वगैरह लगाकर कुर्सी टेबल लगाकर आप आराम से बैठ सकते हैं वहाँ पर। ठीक है, कोई चाय पीने के लिए, न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए बाहर आपको सिटिंग हो सकती है। ठीक है, तो ये बहुत ही अच्छा आगे लगता है और बहुत ही अच्छा लुक आता है। मोस्टली घरों में बरामदे रखे जाते हैं। बरामदे के अंदर ही देखिए इस साइड में वास्तु के अकॉर्डिंग सीढ़ियाँ दी गई है, पूरी वास्तु के अकॉर्डिंग सीढ़ियाँ ऐसे छत पर जाकर ऐसे ओपन हो जाएगी। सीढ़ियों से इधर देखिए ये आपका गेस्ट रूम दिया गया है। गेस्ट रूम का एक गेट आपके बाहर खुल रहा है, एक गेट आपका बरामदे में खुल रहा है और एक जो गेट है वो पीछे की तरफ खुल रहा है, या दो विंडो दी गई है। गेस्ट रूम काफ़ी हवादार और अच्छा होगा, काफ़ी बड़ा स्पेसफुल रहेगा। गेस्ट रूम का लेट बाथ यूज करने के लिए देखिए ये गेट है, इससे आप इधर आएंगे अपनी जो सीढ़ियाँ क्रॉस करके, तो यहाँ पर एक लेटरिन बाथरूम दिया गया है कि कोई गेस्ट आ रहा है उसको घर के अंदर इंटरफेयर नहीं होगा और बाहर का बाहर वो आप अपना लेट बाथ यूज़ कर सकता है। यहाँ पर आपका लेट बाथ रहेगा, इसका गेट पीछे ही आपकी जो गैलरी रहेगी इसमें खुल जाएगा। ठीक है, बहुत बेस्ट प्लान रहेगा दोस्तों ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल। अब देखिए इस जो बरामदे से हम अंदर जाएंगे, घर के अंदर जाने के लिए जो चौखट होती है वो हमने यहाँ लगाई है। यहाँ पर आपके घर की मेन चौखट लगेगी, यानी कि जो लकड़ी की बड़ी चौखट लगती है वो यहाँ लगेगी। इस चौखट से आप जैसे अंदर एंटर होते हैं तो देखिए आंगन की जो दीवार है उसमें एक खिड़की दी गई है। आप चाहें तो इधर भी एक खिड़की दे सकते हैं ताकि पूरे आंगन में काफ़ी अच्छी रोशनी और हवा आगे से फ्रंट से आ सके। ठीक है, क्योंकि तीनों तरफ आपके पड़ोसियों के मकान है तो आपको जितने खिड़की दरवाजे खोलने होंगे अपने घर के ही स्पेस में, यानी खाली जगह में, ओपन स्पेस में खोलने होंगे। ठीक है, तो ये इन खिड़कियों से काफ़ी अच्छी हवा और रोशनी आपके आंगन में आएगी। ये आपका ब्रह्म स्थान है, यानी कि आंगन, घर का living area, hall, dining area, आप कुछ भी इसको कुछ सब कुछ आप इसको बोल सकते हैं, क्योंकि आपके घर का जो ब्रह्म स्थान होता है इसके ही हॉल बोलते हैं, इसे आंगन बोलते हैं, लिविंग एरिया यही होता है। और इसी के अंदर आप डाइनिंग का स्पेस रख सकते हैं क्योंकि काफ़ी स्पेसफुल और बड़ा आपका ये हॉल रहेगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर हमने पूजा घर रखा है इस साइड में। ये पूजा घर वास्तु के अकॉर्डिंग रखा गया है, आपके आंगन के ईशान में रखा है।
ठीक है। तो आपको इधर कॉर्नर में नहीं करना है क्योंकि इसके ठीक सामने लेट बाथ आ रहा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर कॉमन लेटरिन बाथरूम दिया गया है, जिसका वेंटिलेशन इस लेट बाथ की जो दीवार होगी उसके उसके ऊपर से आपको डेढ़ फीट छोटी रखनी है ताकि दोनों का वेंटिलेशन इस वेंटिलेशन विंडो से पीछे की तरफ हो जाए, ठीक है। तो ये आपका कॉमन लेटरिन बाथरूम हो गया है, ठीक है। अब इसके ठीक सामने देखिए ओपन स्पेस है, इस इस दीवार को छोड़कर हमने पूजा घर दिया है ताकि पूजा घर का वास्तु बना रहे और आपके आंगन का ईशान कॉर्नर वास्तु के अनुसार पूजा घर के लिए यूज हो। अब देखिए यहाँ से आप इधर एंटर करते हैं तो जैसा कि उत्तरमुखी आपका घर है तो यहाँ पर आपका अग्निकोण है। अग्निकोण में आपको पूजा घर, यहाँ पर किचन यानी रसोई घर देना होता है। तो यहाँ पर आपका रसोई घर बनाया गया है वास्तु के अकॉर्डिंग। रसोई घर के, रसोई घर का जो वास्तु होगा वो पूरा एकदम परफेक्ट बनाया गया है क्योंकि उत्तरमुखी मकान में रसोई घर यहीं बनता है। एक विंडो आंगन में ओपन की गई है, इधर दोनों तरफ पड़ोसी के मकान है तो कोई विंडो नहीं ओपन कर सकते, ठीक है। अब देखिए रसोई घर से आप इधर एंटर करते हैं तो ये आप जो स्पेस देख रहे हैं ये ओपन स्पेस है। रसोई घर के वेंटिलेशन के लिए छत के ऊपर इसका जाल लगेगा छोटा सा। नीचे का स्पेस आप एक्स्ट्रा जो ख़राब होने वाला नहीं सामान है, जैसे कोई भी सिलेंडर वगैरह या कुछ भी एक्स्ट्रा सामान घर का यहाँ पर आप रख सकते हैं ताकि ये स्पेस आपके यूज हो जाए, ठीक है। और ये ऊपर तक ओपन रहेगा। इससे क्या होगा, इसकी देखिए एक विंडो तो सीधी आंगन में ओपन रहेगी, एक बड़ी विंडो रसोई में ओपन रहेगी और एक विंडो साइड में ये जो हमने ओपन स्पेस दिया इसमें रहेगी। तो पूरे घर का वेंटिलेशन बहुत ही गजब हो जाएगा। ओपन स्पेस सर दोस्तों, अगर आपके स्पेस नहीं है घर में तो आपको ओपन स्पेस ज़रूर रखना चाहिए ताकि घर का वेंटिलेशन हो जाए। वेंटिलेशन होगा तभी दोस्तों यहाँ पर जैसे घर की महिलाएं खाना बना रही हैं तो अगर आपके वेंटिलेशन का यानी खिड़की दरवाजे नहीं है तो पूरे घर में धुआं हो जाएगा और पूरे घर का वेंटिलेशन और पॉजिटिव एनर्जी ख़राब हो जाएगी। तो थोड़ा सा स्पेस छोड़ देंगे तो उनको भी काम करने में आसानी रहेगी और आपके घर में भी अच्छे से वेंटिलेशन और वास्तु अच्छा आपका बना रहेगा। अब देखिए यहाँ से आप किचन से आपका जो गैस चूल्हा है वो मैं आपको बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट चीज़। गैस चूल्हा आपका इधर लगेगा इस साइड में, ठीक है। पूर्व की तरफ खाना बनाते समय फेस होना चाहिए, ठीक है। तो पूरा वास्तु के अकॉर्डिंग ये प्लान रेडी किया गया है। यहाँ से आंगन से आप इधर एंटर करते हैं, ये आपका नैऋत्य कोण है, इसमें आपको बड़ा रूम दिया गया है, मास्टर बेडरूम है इतना बड़ा, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी चौड़ाई है और ऐसे लेंथ है। इसकी एक वेंटिलेशन विंडो देखिए इस पीछे की गैलरी में खुल जाएगी यहाँ पर ये, और एक इसकी बड़ी विंडो आप इस ओपन स्पेस में दे सकते हैं। तो देखिए पूरे रूम का नैऋत्य कोण का रूम होते हुए भी इसमें इतना स्पेस दिया गया है, इतना इसका वेंटिलेशन का ध्यान रखा गया है कि पूरा प्लान काफ़ी अच्छा आपके परफेक्ट बैठेगा। अब देखिए इसका गेट यहाँ लग गया और ये पूरा वेंटिलेशन विंडो वगैरह हो गया कवर। अब इससे आप यहाँ आते हैं तो देखिए इस साइड में ये जो आप स्पेस देख रहे हैं ये आपको एक रूम और दिया गया है। बेडरूम का एक विंडो आप पीछे की तरफ ओपन कर सकते हैं, विंडो आप कहीं भी सेट कर सकते हैं। मैंने आपको एज आइडिया समझाने के लिए आइडिया दिया है, विंडो यहाँ दी, आप विंडो यहाँ यहाँ कहीं भी सेट कर सकते हैं। एक विंडो आपको इधर रखनी है ताकि पूरा हवादार रूम हो। एक विंडो आपके आंगन में रहेगी। इस विंडो के ठीक सामने अगर आप विंडो रखेंगे तो अभी इस विंडो से आंगन में काफ़ी अच्छी रोशनी और हवादार आपका आंगन और पूरा रूम रहेगा। ठीक है, तो ये आपका पूरा अच्छा बड़ा आपका रूम रहेगा। इसका गेट आपका यहाँ लग जाएगा। ये आपका कॉमन लेटरिन बाथरूम दिया गया है, जिसके पीछे गेस्ट के लिए लेट बाथ दिया गया है। तो दोस्तों पूरे प्लान को वास्तु के अकॉर्डिंग आपके यूज़फुल होने के लिए रेडी किया गया है। इस प्लान को देखकर आपको बेस्ट आइडिया आएगा ताकि आप Acha Ghar बना सकें। मेरी यही आशा रहती है आपका घर वास्तु के अकॉर्डिंग बने, ताकि आपके लाखों रुपए अगर लग ही ले रहे हैं तो वो अच्छी जगह लगे और अच्छा घर बने, ताकि इन फ्यूचर आपको तो कोई भी तोड़ फोड़ ना करनी पड़े, आपका स्वास्थ्य और धन संबंधी कोई भी आपको हानि ना हो। तो अगर आपको प्लान कुछ भी अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करें। बहुत मेहनत से आपके लिए प्लान रेडी किया गया है। शेयर करें और अपने दोस्तों रिश्तेदारों में इसको शेयर करें। आप हमसे प्लान बनवाना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद।